Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है StudyGlows पर और Daily Current Affairs के सेशन में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज का सेशन हम लोग समर्पित करते हैं भारत के पहले सीडीएस बिपिन रावत को। इनका जीवन भारत माता के लिए समर्पित रहा है। 16 मार्च 1958 से जब इनका जीवन शुरू हुआ, तब से लेकर देहांत तक इनका पूरा जीवन जो है वो राष्ट्रभक्ति के लिए रहा है। कई मेडल इन्होंने जीते हैं, विशिष्ट सेवा मेडल इन्होंने जीता है और भारत के पहले सीडीएस थे। लेकिन रिसेंटली तमिलनाडु के अंदर एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में कुल 13 लोग शहीद हुए हैं, उनमें से एक बिपिन रावत भी हैं। तो सबसे पहले हम लोग श्रद्धा सुमन जो हैं वो इनको अर्पित करते हैं और आज पूरा का पूरा लेक्चर जो है वो इन्हीं को ही समर्पित है। ज्यादा कुछ तो हम लोग कर नहीं सकते हैं, मेरे द्वारा तो ये लेक्चर ही जो है वो इनको समर्पित किया जा सकता है। और बस मैं आप लोगों को ये कहता हूं कि देखिए, पूरे राष्ट्र में अगर राष्ट्र का निर्माण करना है तो उसकी शुरुआत अपने परिवार से होनी चाहिए। अपने परिवार से भी पहले खुद से होनी चाहिए और खुद से पहले अपने विचारों से होनी चाहिए। तो अपने विचारों के अंदर राष्ट्रवाद लेके आइए, फिर अपने परिवार तक उसको फैलाइए, फिर राज्य तक, फिर राष्ट्र तक। तो ये राष्ट्रवाद जो है, पैट्रियोटिज्म, इसको जगाना इतना आसान नहीं होता है, क्योंकि अंग्रेजों के गुलाम हम लोग रहे हैं और उस समय राष्ट्रवाद हम में नहीं था, कमी थी उसकी। अब तो कूट कूट कर भरा है, अब तो कोई एक आवाज दे तो हम लोग सीमा पर डट कर खड़े हो जाएँ। लेकिन आज का लेक्चर इन्हीं को समर्पित है। पूरी विशिष्ट सेवाएँ जो हैं इन्होंने भारत को दी हैं, तो हम लोग श्रद्धा सुमन जो है वो इनको अर्पित करते हैं। बेहतरीन सेवा इन्होंने दी है। चलिए शुरू करते हैं सेशन को। 9 December है आज और Daily Current Affairs के सेशन को हम लोग शुरू कर रहे हैं। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हो, जो भी आपकी Queries है मुझे पूछ सकते हो। इसके साथ में ही लेक्चर की pdf आप लोगों को Deepak Indora official Telegram channel पर अवेलेबल करवा दी जाती है और इसके साथ में क्विज आप लोगों के लिए अपलोड कर दिए गए हैं, तो वहाँ से आप लोगों को क्विज जो है वो जरूर अटेम्प्ट करना है। चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ में। डेविस कप 2021 का खिताब जो है वो किस देश की टीम ने जीता है? रिसेंटली ये जो कप है वो रशिया के द्वारा जीता गया है, लेकिन डेविस कप जो है वो टेनिस के दुनिया के अंदर वर्ल्ड कप कहा जाता है। टेनिस का वर्ल्ड कप कहा जाता है डेविस कप को। देखिए, टेनिस के लिए कई सारे ओपन जो हैं उनको आयोजन करवाया जाता है। जैसे सबसे पहले हम लोग बात करें एक साल के अंदर चार जो है वो ओपन करवाए जाते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करें ऑस्ट्रेलियन ओपन की, उसके बाद में फिर विंबलडन करवाया जाता है, फ्रेंच करवाया जाता है और फिर यूएस ओपन जो है ये करवाए जाते हैं। तो एक साल के अंदर चार ओपन करवाए जाते हैं। इनमें से तीन पर कब्जा किया था नोवाक जोकोविच ने और बराबरी कर ली थी रॉजर फेडरर की। तो रशिया जो है वो डेविस कप को जीत चुका है। यहाँ पर डेनिल डेनियल मेदवेदेव और एंड्रे रुबलेव के बीच में ये मैच खेला गया था और यहाँ पर आंद्रे रुबलेव को मोस्ट प्लेयर जो है वो चुना गया है। ठीक है, तो रशियन टेनिस फेडरेशन के द्वारा डेविस कप 2021 को जीत लिया गया है। यहाँ पर रूस ने 15 साल के लंबे इंतजार के बाद इस ट्रॉफी पर कब्जा किया है। इससे पहले उसने 2006 में डेविस कप अपने नाम किया था। देखिए, रिसेंटली आपको पता होगा कि रशियन जो प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने भारत की यात्रा की है। कुल 28 समझौते भारत और रशिया के बीच में किए गए हैं। इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो समझौता है वो है ए के टू नॉट थ्री जो राइफल है, ये भारत के अंदर प्रोडक्शन किया जाएगा इसका अमेठी में, और अमेठी में लगभग 6 लाख जो राइफल्स हैं इनका निर्माण किया जाएगा और इनकी लागत जो है वो 5000 करोड़ आने वाली है। सबसे महत्वपूर्ण बात यहां पर यह है कि मेक इन इंडिया कार्यक्रम के तहत इसका निर्माण किया जाएगा ताकि भारत के अंदर, भारत के अंदर रोजगार जो है वो पैदा हो सके। इसके साथ में ही हम जो है उस टेक्निक से भी रूबरू हो सके। तो यहाँ पर ए के टू नॉट थ्री जो है ये लगभग 6 लाख राइफल्स निर्मित की जाएगी। इसकी रेंज अच्छी है, दुगनी रेंज है पहले वाली राइफल से, सेना के काफी काम में आने वाली है। तो रूस ने 15 साल के लंबे अंतराल के बाद इस ट्रॉफी पर कब्जा किया है। उससे पहले 2006 में डेविस कप जीता था। डेविस कप को विश्व कप यानी कि वर्ल्ड कप भी कहा जाता है और यह पुरुष टेनिस में एक अंतर्राष्ट्रीय टीम इवेंट है। लेकिन यदि हम महिलाओं की बात करें तो बिली जीन किंग जो हैं उनके द्वारा इस कप को जीता गया है। यह अंतर्राष्ट्रीय टेनिस फेडरेशन, इंटरनेशनल जो टेनिस फेडरेशन है उसके द्वारा इसका आयोजन करवाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, who has become the president of country Gambia. तो रिसेंटली गाम्बिया के फिर से राष्ट्रपति जो है वो अपॉइंट किए गए हैं अदामा बैरो। तो यहाँ पर इनका सेकंड टर्म का ये अपॉइंटमेंट है। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि ये देश कहाँ पर स्थित है। अफ्रीका एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जहाँ पर तीनों लाइंस जो हैं वो गुजरती है। चाहे हम लोग बात करें कैंसर लाइन की, कैप्रिकॉन की यदि हम लोग बात करें, इक्वेटर लाइन जो है इसकी बात करें, तो तीनों लाइन जो है वो यहाँ से पास होती है। इसके साथ में ही ग्रीनविच रेखा जो है वो कर्क रेखा ठीक है, इसके साथ में इक्वेटोरियल लाइन जो है वो आपस में मैच करती है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में। और इसी का ही वेस्टर्न कंट्री कौन सा है? गाम्बिया है। तो यहाँ पर हम लोग यदि लार्ज मैप को देखें तो ये North Pacific, North Atlantic Ocean जो है, नॉर्थ अटलांटिक ओशन जो है, इसको टच करने वाला कंट्री है। ठीक है, बेसिकली देखिए हॉरिजॉन्टली काफी ज्यादा फैला हुआ है ये कंट्री। तो इसका जो मैप है वो भी थोड़ा सा गड़बड़ाया हुआ है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसकी लोकेशन। एडमा बैरो जो हैं ये सेकंड टर्म के लिए चुने गए हैं और 53 परसेंट जो है इनको वोट मिले हैं। इन्होंने अपने मुख्य जो प्रतिद्वंदी हैं ओसेनो डराबो को हराया है, जिन्होंने 27.7 वोट परसेंट जो है वो वोट हासिल किए थे। नतीजे जो हैं वो चुनाव आयोग के अध्यक्ष अलियू मोमर नजई ने घोषित किए हैं। पाँच साल से पहले राष्ट्रपति के रूप में अडामा बैरो की धारणा पूर्व तानाशाह याया जामहेंग की तानाशाही के 20 साल से अधिक समय तक जो है वो समाप्त हो गई है। चलिए, एक बुक जो है वो बड़ी महत्वपूर्ण है। 1971 के अंदर जो वॉर हुआ था between India and Pakistan to freedom of Bangladesh, तो 1971 में जो गोरखास का रोल रहा था, उन्होंने उन्होंने जो महत्वपूर्ण यहाँ पर भूमिका निभाई थी और कुछ अदर स्टोरीज जो हैं उसमें शामिल की गई है। जैसे कुछ गोरखास जो थे वो बेधड़क घुस गए थे पाकिस्तान की सीमा के अंदर और वहाँ पर जाकर कई पाकिस्तानियों को मार गिराया था और उन्हीं की कहानी जो है वो इसके अंदर समेटी गई है। लिखा गया है रचना बिष्ट रावत के द्वारा इस किताब को लिखा गया है। काफी वंडरफुल बुक है ये। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग कि एक गोरखा जो है वो एक युद्ध करने के लिए तैयार है और इसके चेहरे से ही हाव भाव से नजर आ रहा है कि इसने महत्वपूर्ण भूमिका जरूर निभाई होगी। तो 1971 के जो सच्ची कहानियाँ हैं उसको इस किताब के अंदर जगह दी गई है। ठीक है, किताब में फ्लाइट लेफ्टिनेंट जो है उनकी, यानी कि वो मिसिंग हो गए थे। मिसिंग होने के बाद पाकिस्तान के अंदर अपने विमान की दुर्घटनाग्रस्त होने के बाद जो लापता हो गया था और आधुनिक सैन्य इतिहास में आखिरी खुकरी हमले, यानी कि खुकरी क्या होती है, बेसिकली एक वेपन होता है, नेपाल के अंदर काफी फेमस है। तो ये काफी, ये जो अटैक हैं इनको जगह दी गई है इस किताब के अंदर। अगली देखिए एक योजना है, इसमें है हमार आपन बजट। ये क्या है, यानी कि हमारा और अपना, दोनों वर्ड आप लोग यहाँ से पकड़ लेंगे तो आंसर जो है वो आप लोग को यहाँ से निकल के आएगा कि इसका उद्देश्य क्या हो सकता है। बेसिकली झारखंड गवर्नमेंट जो है इनके द्वारा एक वेब पोर्टल को लॉन्च किया गया है। इसके साथ में एक मोबाइल एप्लीकेशन है। इस मोबाइल एप्लीकेशन पर आप ये बता सकते हैं कि 2022 और 2023 के अंदर जो बजट आएगा उस बजट का अलोकेशन कैसे किया जाना चाहिए। तो झारखंड गवर्नमेंट के द्वारा ये बहुत ही बेहतरीन इनिशिएटिव लिया गया है।
हमार आपन बजट, झारखंड का निर्माण कब किया गया था? देखिए, वर्ष 2000 के अंदर तीन स्टेट बने थे, जिनमें 26वां स्टेट छत्तीसगढ़ था, उसके बाद में 27वां स्टेट उत्तराखंड बना था और 28वां स्टेट जो है ये झारखंड बना था। तो भारत का 28वां राज्य झारखंड बना था, जो कि बिहार से अलग होकर एक नया स्टेट बना। यूके बना था यूपी से अलग होकर, और छत्तीसगढ़ जो बना था वो एमपी से अलग होकर बना था एक नवंबर सन 2000 को। और यहाँ पर 15 नवंबर सन 2000 को झारखंड का निर्माण हुआ था। तो यहाँ पर रिसेंटली जो है वो पब्लिक अफेयर्स को ध्यान में रखते हुए इस वेब पोर्टल और मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है। झारखंड के चीफ मिनिस्टर हेमंत सोरेन जो हैं, इनके द्वारा लॉन्च किया गया। और 2022-23 के अंदर जो भी आम बजट आने वाला है उसके लिए सुझाव साझा करने के लिए ही इस पोर्टल का यहाँ पर निर्माण किया गया है। और जिसे एंड्रॉइड जो ऐप है, एंड्रॉइड जो ऐप है, इसको क्या कर सकते हैं, डाउनलोड किया जा सकता है। नेक्स्ट देखिए, सेंट फ्रांसिस जेवियर उत्सव जो है वो किस राज्य में मनाया जाता है? तो गोवा में मनाए जाने वाला त्योहार है। यहाँ पर ये जो नाम आप लोग देख रहे हैं, ये नाम किस व्यक्ति का है? ये उन व्यक्तियों के अंदर शामिल है जिन्होंने गोवा के अंदर सबसे सबसे पहले क्रिश्चियनिटी जो है, यानी कि ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार किया था। तो उनके अंदर इन व्यक्तियों की गिनती की जाती है और उनके लिए उत्सव जो है वो गोवा के अंदर सेलिब्रेट किया जाता है। गोवा भारत का पहला वो राज्य है जहाँ पर 100 प्रतिशत नल से जल 100 प्रतिशत नल से जल जो है वो पहुँचा है। इन द सेंस कि जल शक्ति मंत्रालय की एक पहल है जिसमें 2024 तक हर घर तक नल से जल पहुँच जाना चाहिए और उसी में फ़र्स्ट कौन सा रहा है? गोवा रहा है। गोवा भारत का पहला ऐसा राज्य है जहाँ पर आर्टिकल 44 कॉमन सिविल कोड जो है वो लागू होता है। कॉमन सिविल कोड लागू होता है और ये किसमें गिना जाता है? ये गिना जाता है डीपीएसपी के अंदर, directive principles of state policy के अंदर आर्टिकल 44 को गिना जाता है। यहाँ की खोला मिर्च जो है इसको जीआई टैग दिया गया है। Salim Ali bird sanctuary, Salim Ali bird sanctuary जो है ये भी कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है गोवा के अंदर। आप लोग इसको कंफ्यूज मत कर देना सलीम अली नेशनल पार्क के साथ में, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में स्थित है। गोवा के अंदर सलीम अली बर्ड सेंचुरी स्थित है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देखिए कि तीन दिसंबर को ये जो उत्सव है मनाया जाता है, किनकी याद में? सेंट फ्रांसिस जेवियर की याद में इसको मनाया जाता है, जो कि गोवा के अंदर शुरुआती व्यक्तियों में माने जाते हैं जिन्होंने ईसाई धर्म का प्रसार प्रचार किया था। राष्ट्रीय सशस्त्र बल दिवस जो है, नेशनल आर्म फोर्सेज डे, इसको सेलिब्रेट किया जाता है सात दिसंबर को। और रिसेंटली आपको पता होगा कि बीएसएफ का भी अभी बीएसएफ का अभी सत्तावनवा स्थापना दिवस गया ही था। अब जो है राष्ट्रीय सशस्त्र बल दिवस जो है ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? सात दिसंबर को इसको सेलिब्रेट किया जाता है और इसी दिन को national flag day of India के रूप में भी सेलिब्रेट किया जाता है। ये भी आप लोग जरूर ध्यान रखना। किस देश की नोबेल पुरस्कार विजेता आंग सान सूकी को चार साल की जेल हुई है? क्वेश्चन बड़ा इजी है लेकिन जानना महत्वपूर्ण है। म्यांमार से इनका संबंध है और म्यांमार के अंदर इन्होंने शांति की स्थापना के लिए नोबेल प्राइज भी जीता था और वो नोबेल प्राइज 1991 के अंदर जीता गया था। 1989 में अपने पिता के कदमों पर चलने वाली ये महिला थी, उस समय तो उम्र बहुत कम थी और अब जो है इन्होंने इतना वर्क किया म्यांमार के लिए, लेकिन फिर भी इनको जेल हुई है। देखिए बड़े-बड़े नेता जो हैं वो जेल जाते रहते हैं, जैसे महात्मा गांधी भी तो कई बार जेल गए थे, भीमराव अंबेडकर, जवाहरलाल नेहरू। तो आंग सान सूकी जो हैं इनकी जेल में जाने का विरोध जो है वो अमेरिका, ब्रिटेन जैसे कंट्री कर रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि ये मानवाधिकारों का हनन है। चार साल की जेल इनको हुई है। जेल क्यों हुई है? इनके ऊपर आरोप है कि कोविड 19 के दौरान इनके द्वारा काफी भ्रांतियाँ फैलाई गई हैं, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस थे उनको ब्रेक किया है। और आंग सान सूकी जो हैं, आंग सान सूकी, इन्होंने मानवाधिकारों के लिए म्यांमार के अंदर काफी कार्य किया है। ठीक है, तो काफी इंपॉर्टेंट है। लेकिन सेना जो है, सेना इनका 25% रिजर्वेशन है म्यांमार की आर्मी के अंदर, मिलिट्री के अंदर। और जब इलेक्शंस हुए नवंबर 2020 में, तो फिर यहाँ पर 25% जो सीटें थी वो म्यांमार इनकी सेना की नहीं आई थी और इससे ही नाराज होकर वापस से इसकी जाँच कराने के लिए कहा और ये कहा कि यदि 1 फरवरी तक इसकी जाँच नहीं हो जाती, 1 फरवरी 2021 तक, तो यहाँ पर तख्ता पलट जो है वो कर दिया जाएगा। और 1 फरवरी को सैनिक शासन लग गया था कहाँ पर? म्यांमार के अंदर। और उस समय बड़े-बड़े नेता जो थे इनको अरेस्ट कर लिया गया था। म्यांमार की जो कैपिटल है वो नेपेटाउ है और विनमिंट जो है वो यहाँ के राष्ट्रपति हैं। दोनों को आप लोग जरूर याद रखना, ठीक है। तो अभी कोविड नियमों के और असंतोष भड़काने के जो उल्लंघन के अंदर 4 साल की सजा इनको हुई है और 1991 के अंदर इनको नोबेल प्राइज भी दिया गया था। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि उदय शंकर जो कि काफी पावरफुल व्यक्ति माने जाते थे, उनको रिप्लेस किया गया है संजीव मेहता के द्वारा। फिक्की के नए चेयरपर्सन अपॉइंट किए गए हैं संजीव मेहता उदय शंकर के स्थान पर, ठीक है, इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है। लेकिन उदय शंकर जो है वो इससे पहले हिंदुस्तान यूनिलीवर के अध्यक्ष रह चुके हैं। दक्षिण एशियाई देशों के अंदर जैसे नेपाल है, भारत है, बांग्लादेश है, पाकिस्तान है, इन सभी के लिए जो कॉमन एक अध्यक्ष है हिंदुस्तान यूनिलीवर के, वो संजीव मेहता थे। अब इनको अपॉइंट किया गया है as a president of FICCI.
ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है, ये ज़रूर पूछा जाएगा, आप लोग को याद करना है। नेक्स्ट देखिए, एक बुक जो है वो रिलीज़ की गई है भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा, जिसका नाम है the midway battle Modi's roller coaster second term. Modi का अभी सेकंड टर्म चल रहा है, तो क्या थर्ड टर्म भी आएगा? लेकिन अभी इस समय जो हालात बने हुए हैं भारत के अंदर, देखिए ये बात तो कहनी पड़ेगी, हम लोग कभी पार्टी की बात नहीं करते, ना कांग्रेस की ना बीजेपी की, क्योंकि हम लोग स्टूडेंट्स हैं। मैं आप लोगों के लिए टीचर हूँ, लेकिन मैं भी जो है वो स्टूडेंट रहा हूँ। जब भी मेंस की आंसर राइटिंग करेंगे आप लोग, और यदि आप लोग पॉलिटिकल व्यू रखते हैं तो फिर वो उस कॉपी के अंदर ज़रूर झलकता है। कई कॉपीज जो है वो टेस्ट सीरीज़ के अंदर जब रिवेल की जाती हैं तो उसमें टीचर जो है वो बताते हैं कि देखिए इस स्टूडेंट ने लिखते वक्त ये थोड़ी सी मिस्टेक की थी। तो आप लोगों को जो है वो नॉन अलाइंड रहना है। <clears throat> तो मोदी जी का भी सेकेंड टर्म चल रहा है। कोविड 19 की जैसी कठिन परिस्थितियों के अंदर भी देश को संभाला है, तो ऐसी बात नहीं है। प्रधानमंत्री जो है, प्रधानमंत्री के तौर पर अच्छा पदभार इन्होंने ग्रहण किया है। थर्ड टर्म के लिए भी आ सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, व्यक्ति अपने काम से पहचाना जाता है। लेकिन अब जो है कि मोदी सेकंड टर्म के बिल्कुल मिडवे के अंदर हैं और जिस तरीके से बैटल लड़ रहे हैं, जैसे ओमिक्रॉन आ गया, वापस से जो जितनी भी सर्विसेज हैं उनको दुरुस्त करना पड़ेगा, ऑक्सीजन के सिलेंडर्स, इसके साथ में मेडिकल फैसिलिटीज़ सारी जो है वो यहाँ पर देखना पड़ेगा। उसके बाद ही यहाँ पर एक पद की गरिमा जो है उसका मान बना रहेगा, ठीक है। नहीं तो क्या होता है कि जितने भी बड़े-बड़े जो नेता हैं उन वो इस्तीफा दे देते हैं। आपने देखा होगा कि यूरोप के कई कंट्रीज़ के जो लीडर्स थे उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। भारत में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, ठीक है। चलिए बढ़ते हम लोग आगे। तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? इस किताब का आंसर है गौतम चिंतामणि जो है इनके द्वारा इस किताब को लिखा गया है। तो रिसेंटली एम वेंकैया नायडू के द्वारा इस बुक को रिलीज़ किया गया है और सेकंड टर्म के अंदर जो भी प्रधानमंत्री मोदी को परेशानी आ रही है, मतलब रोलर कोस्टर के ऊपर ये विराजमान है, संभाल रहे हैं अपनी व्यवस्था को, तो दूसरे कार्यकाल का ये प्रतीक है। नेक्स्ट देखिए, भारत की पहली महिला मनोचिकित्सक जो है साइकेट्रिस्ट का नाम बताइए, जिनका हाल ही में 98 इयर्स के अंदर अभी निधन हुआ है। तो शारदा मेनन जो है इनका रिसेंटली निधन हुआ है। भारत की पहली वुमेन जो है साइकेट्रिस्ट है। बेसिकली मनोचिकित्सक क्या काम करता है? मनोचिकित्सक काम करता है कि आपका मानसिक स्वास्थ्य जो है वो ठीक है कि नहीं है। अच्छा, एक छोटी सी जोक वाली मैं स्टोरी आपको बता देता हूँ। व्यक्ति जो है वो मनोचिकित्सक के पास क्यों जाता है? केवल इसीलिए जाता है कि आप इसको अदरवाइज़ मत लेना। <laughs> इसीलिए आता है ताकि वो अपनी मन स्थिति जो है उसको वो इवेल्युएट करा सके, जाँच करवा सके। ठीक है? अब देखिए, रोज़ाना घर में पति पत्नी के बीच में जब भी झगड़ा होता है तो हमेशा पत्नी ये कहती है कि तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। तो हस्बैंड जो है इसको बार बार डाउट होता है कि वाकई में क्या दिमाग खराब तो नहीं हो गया है। और फिर वो साइकेट्रिस्ट के पास जाता है, केवल ये प्रमाणित करने के लिए कि मेरी जो वाइफ बात कह रही है कि वो बात सही है कि नहीं है, मुझे स्लिप पर लिख कर दे दो। फिर डॉक्टर क्या करता है, उसकी दवाई जो है वो मेडिसिन वगैरह लिख के दे देता है और वो प्रमाणित कर देता है कि हाँ आपकी जो वाइफ के द्वारा रोज़ाना बात कही जा रही है कि तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है तो वो बात प्रमाणित कर दी जाती है। ठीक है, चलिए मज़ाक था ये, ऐसी कोई इसमें सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं है, दिल पे ना ले। तो शारदा मेनन जो है, वो भारत की पहली महिला मनोचिकित्सक रह चुकी हैं और इनका 98 इयर्स के अंदर रिसेंटली देहांत भी हुआ है। ठीक है तो चेन्नई के अंदर इनका देहांत हुआ है 5 दिसंबर को। एज रिलेटेड इनकी प्रॉब्लम हो चुकी है 98 इयर्स के अंदर आपको पता है। ठीक है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे रिसेंटली आपको पता होगा कि वर्ष 2018 के अंदर भी जो भारत की पहली वुमेन आईएएस ऑफिसर थी, उनका भी निधन हुआ था। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि भारत की पहली महिला आईएएस ऑफिसर कौन थी जिनका निधन हुआ था। आईएएस ऑफिसर भी और आईपीएस ऑफिसर भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। 8 दिसंबर की करंट अफेयर को हम लोग रिवाइज करते हैं। मिस ट्रांस ग्लोबल यूनिवर्स 2021 का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय जो है वो कौन बनी है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा श्रुति सितारा। कल जो आप लोगों के लिए क्विज अपलोड किया गया था, वहाँ पे गलती से स्नेहा पाटिल जो है वो आंसर मार्क कर दिया गया था। श्रुति सितारा जो है ये करेक्ट आंसर आप लोग लगाना। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की नई अध्यक्ष जो है वो अलका उपाध्याय को बनाया गया है। एक्वेरिन अभ्यास जो भारत और मालदीव के बीच में कंडक्ट करवाया गया है, किस राज्य की सरकार ने महिलाओं के लिए बैक टू वर्क योजना को लॉन्च किया है तो वो है राजस्थान की सरकार। 6 दिसंबर को भीमराव अंबेडकर जी की 66 जो है वो पुण्यतिथि मनाई गई है। जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप 2021 का खिताब किस देश की टीम ने जीता है तो रिसेंटली अर्जेंटीना के द्वारा जीता गया है, जर्मनी को हराकर भारत के अंदर ही इसका आयोजन किया गया है। किस देश के जावा द्वीप स्थित सुमेरु ज्वालामुखी में बड़ा विस्फोट हुआ है तो वो इंडोनेशिया के अंदर स्थित है। देश का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब कौन सा राज्य बना है तो वो है गुजरात। कोवैक्सीन के बाद जायकोव डी दूसरा स्वदेशी टीका हाल ही में भारत के कितने राज्यों में लॉन्च किया गया है तो वो सात राज्यों के अंदर लॉन्च किया गया है। ये कल का हमारा StudyGlows क्वेश्चन था कि राष्ट्रीय नेत्रहीन टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट जो है ये किसके द्वारा जीता गया है। इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा कि आंध्र प्रदेश ने जीता है, लेकिन आंध्र प्रदेश का यहाँ पर आंसर ना पूछते हुए एग्ज़ाम में वो पूछेगा कि उप विजेता टीम कौन सी रही है। तो कर्नाटक जो है वो उप विजेता मतलब कर्नाटक को हराया गया है, क्योंकि आप लोगों ने ईपीएफओ का पेपर दिया होगा, वहाँ पर ये क्वेश्चन आया था कि नोवाक जोकोविच जीते हैं, लेकिन हारा कौन था? क्वेश्चन ये आया वहाँ पे। ठीक है, तैयार रहना ऐसे क्वेश्चंस के लिए। चलिए आज का क्वेश्चन देखिए, इजी है, टफ नहीं है। एक नॉवेल है लाल सलाम, इस नॉवल को किसके द्वारा लिखा गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ये मान के चलिएगा एग्जाम में जरूर टकराएगा ये। आमने आमने सामने की भिड़ंत होगी आप लोग इस क्वेश्चन से लेकर। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में करना। जो भी आपकी क्वेरीज हैं, यहाँ तक कि आप लोग मेंस आंसर राइटिंग कर रहे हैं तो फिर मुझे उसकी पिक्चर सेंड कर सकते हैं। इसके साथ में लेक्चर की pdf आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल करवा दी जाती है और क्विज आप लोग को जरूर अटेम्प्ट करने हैं। ठीक है, तो StudyGlows जो है वो आप लोगों के लिए बेहतर नॉलेज लेके आता है। नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है। कल मिलेंगे हम लोग। आज का लेक्चर जो है वो थोड़ा सा मुझे पता है कि शुरुआत में थोड़ा इमोशनल रहा होगा, मैं भी थोड़ा सा गड़बड़ाया क्योंकि मैं जो है वो इनसे एक प्राइज ले चुका हूँ। सीधी बात यह है, मैंने इनको रूबरू देखा है, प्राइज वगैरह मैं इनसे ले चुका हूँ, इसलिए थोड़ा सा मुझे, मैं जो था उन यादों के अंदर खो गया था। चलिए कोई बात नहीं, कल मिलेंगे हम लोग बहुत ही बेहतरीन लेक्चर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।